हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Tanvi ki rasoi में। तो आज हम बनाएंगे हरी भरी मटर के बिल्कुल नए और बहुत ही चटपटे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी matar ke bonde। इसे आप matar ke bonde भी बोल सकते हो, पकौड़े भी बोल सकते हो, भजिया भी बोल सकते हो। बहुत ही गजब बनते हैं दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। तो चलिए इसे फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर matar ke bonde बनाने के लिए सबसे पहले इस तरीके से मैंने एक बर्तन ले लिया है और अब हम लेंगे मैदा। तो मैदा आप देख सकते हो मैंने लिया है लगभग डेढ़ सौ ग्राम के करीब। एक ज़रूरी चीज़, आप मैदे की जगह बेसन भी ले सकते हो। तो यहाँ पर अब हम लेंगे चावल का आटा। तो चावल का आटा हम डालेंगे इसमें लगभग पाँच बड़े चम्मच। चावल का आटा डालने से हमारे जो बोंडे हैं बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पाँच चम्मच के करीब मैंने चावल का आटा डाल दिया है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आटे को मैदे में अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका घोल तैयार करेंगे। ध्यान रहे इसका घोल ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। तो हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका घोल तैयार करेंगे। जिस तरीके से इडली का बैटर होता है ना, उसी तरीके से हम इसका घोल तैयार करेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसको हम अच्छे से घोल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसे मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से फेंट लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे मटर। तो यहाँ पर इसको मैंने साइड में रख दिया है और एक मिक्सी का जार ले लिया मैंने। और अब हम लेंगे मटर। तो यहाँ पर मटर देख सकते हो मैंने एक कटोरी मटर ले लिया है और इसको हम मिक्सी के जार में डाल करके अच्छे से पीस लेंगे, यानी कि दरदरा पीसेंगे, ज़्यादा महीन नहीं करना इसको। ये देखिए इस तरीके से। ध्यान रखिएगा मटर को ज़्यादा नहीं पीसना है। तो आप देख सकते हो मटर को मैंने ज़्यादा महीन नहीं किया है। और अब हम इस बैटर में सारे मटर को डाल देंगे। जो हमने मटर दरदरा करके रखा है उसको इस तरीके से डाल देंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो सारे ही मटर को मैंने डाल दिया है। तो अब हम मटर को अच्छे से बैटर के साथ मिक्स करेंगे। इस तरीके से अच्छे से इसमें फेंट लेंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो मटर को मैंने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दिया है, बिल्कुल बढ़िया से फेंट लिया है। तो अब हम इसमें एक अच्छी सी बाइंडिंग लाने के लिए इसमें हम डालेंगे उबले हुए आलू। तो यहाँ पर लगभग तीन आलू ले लिया मैंने मीडियम साइज़ के, उसको उबाल करके उसके छिलके निकाल करके ठंडा करके हम कद्दूकस कर लेंगे। तो यहाँ पर डायरेक्टली मैं इसी में इसको कद्दूकस कर रही हूँ। आप इनको कद्दूकस करके ही डालें, तोड़ के नहीं डालना है। ध्यान रहे आलू के बड़े टुकड़े बिल्कुल भी नहीं जाने चाहिए। तो यहाँ पर इसी तरीके से सारे ही आलूओं को हम कद्दूकस कर लेंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो सारे ही आलूओं को मैंने कद्दूकस कर लिया है। तो हम आलूओं को अब अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से चम्मच की हेल्प से आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे आलू अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो इस तरीके से हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर पानी थोड़ा सा कम लगे तो आप पानी थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे।
तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है। थोड़ा सा पानी हम इसमें और डालेंगे इस तरीके से और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अब यहाँ पर इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से चटपटे मसाले, जिससे हमारे जो बोंडे हैं वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो अब हम इसमें थोड़े से चटपटे मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने ले लिया है आधी चम्मच से थोड़ा सा कम काली मिर्च पाउडर, चिली फ्लेक्स डालेंगे आधा चम्मच के करीब। और अब हम इसमें डालेंगे जीरा। तो यहाँ पर कच्चा जीरा मैंने लिया है, खड़ा जीरा डाल देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, इस तरीके से हम डाल देंगे। और यहाँ पर मैंने हरी मिर्च काट लिया है, दो हरी मिर्च बारीक कट करके डाल देंगे। और यहाँ पर बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल दिया है मैंने। और अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे, आपस में अच्छे से मिक्स कर लेना है सभी चीज़ों को, सारे मसालों को आपस में अच्छे से मिक्स करना है, ठीक है। तो यहाँ पर इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो इसे मैंने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है, ये बिल्कुल बढ़िया से मिक्स हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक आप हिसाब से ही डालें। तो यहाँ पर हम नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं इस तरीके से। तो अब ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया दोस्तों, आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसको ढक करके करीब पाँच सात मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। इसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो इसे ढक करके रखे हुए लगभग सात मिनट हो चुके हैं। इसे मैंने सात मिनट के बाद खोला और अब हम इसमें थोड़े से आ, मसाले और ऐड करेंगे। मतलब मैंने अमचूर पाउडर और धनिया पाउडर तो डाला नहीं था, तो इसको भी हम डालेंगे थोड़ा सा। तो यहाँ पर थोड़ा सा आमचूर पाउडर मैंने डाल दिया है और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर। तो अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। और अभी इसमें थोड़ा सा पानी कम लग रहा है तो थोड़ा सा पानी इसमें मैं और ऐड करूँगी। इसमें हम पहले डालेंगे मीठा सोडा। तो यहाँ पर मीठा सोडा हम डाल देंगे, ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत थोड़ा सा मैंने डाला है। और इसको डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा पानी, दो चम्मच के करीब पानी मैंने और इसमें डाल दिया है और ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब यहाँ पर ये बिल्कुल बढ़िया से तैयार है मिक्स फ्राई करने के लिए। बिल्कुल इडली के बैटर के जैसे मैंने इसको बनाया है। तो अब हम इसको हाथों से ही फ्राई करेंगे। हाथों का यूज़ करना है लास्ट में, क्योंकि हाथों से सेप बढ़िया निकल कर आता है दोस्तों। तो यहाँ पर तेल मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था, तेल अच्छे से गर्म है। तो हाथों से ही हम एक एक करके डालेंगे, एक बार में जितने आ जाते हैं उतने हम डाल लेंगे।
इस तरीके से एक एक करके जितने कढ़ाई में आ जाते हैं उतने हम डाल लेंगे। आप चाहें तो इसे थोड़ा सा बड़ा भी बना सकते हो, थोड़ा सा छोटा भी बना सकते हो, जिस तरीके से आपको पसंद हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक बार में जितने बोंडे आ गए हैं उतने मैंने डाल दिया है और इसे हम थोड़ी देर सिकने देंगे एक तरफ से, इसके बाद हम इसको पलटेंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो एक तरफ से ये थोड़े से सिक गए हैं। तो अब हम इनको इस तरीके से पलट देते हैं। बीच बीच में हमें इन्हें उलटते पलटते रहना है ताकि ये दोनों तरफ से बढ़िया क्रिस्पी हों और दोनों तरफ से एक समान कलर आए इसमें। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो रहे हैं, इसमें कलर भी बहुत ही प्यारा आया है। ये देखिए, तो थोड़ा सा हम इसको और फ्राई करेंगे, इसके बाद हम इनको कढ़ाई से बाहर निकालेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो इनका कलर बिल्कुल बढ़िया से चेंज हो गया है। तो अब हम इनको कढ़ाई से बाहर निकालेंगे। इस तरीके से सारे ही बॉन्डे को कढ़ाई से बाहर निकाल लेना है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो सारे ही बॉन्डे को मैंने कढ़ाई से बाहर निकाल लिया है और आप देख सकते हो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हुए हैं। आप इसे अपनी पसंद के किसी भी चटनी सॉस के साथ खा सकते हो। मैंने इसके लिए हरी चटनी बनाया है क्योंकि हरी चटनी के साथ ये बहुत ही मज़े के लगते हैं खाने में। तो उम्मीद है दोस्तों कि आज की ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसे ही नई नई और easy recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।